नमस्कार, NewsClick के डेली राउंड अप में आपका स्वागत है। आइए नजरें डालते हैं आज की कुछ हेडलाइंस पर। PM CARES की पारदर्शिता पर उठ रहे हैं लगातार सवाल। अमेरिका में टिकटॉक से जुड़े विवाद के बीच कंपनी के सीईओ का इस्तीफा। प्रधानमंत्री के citizen assistance and relief in emergency situation fund को सूचना का अधिकार यानी RTI के एक्ट के तहत सार्वजनिक प्राधिकरण या पब्लिक अथॉरिटी को क्यों नहीं माना जा रहा? क्यों ऐसा लग रहा है कि प्रधानमंत्री ये बताने से कतरा रहे हैं कि इसमें पैसा कहां से आया और उसे कैसे खर्च किया जा रहा है? NewsClick के साथ एक खास बातचीत में सामाजिक कार्यकर्ता अंजलि भारद्वाज ने कहा कि ये एक ऐसे अहम सवाल हैं जिनके जवाब मिलना बेहद जरूरी है। आइए देखते हैं बातचीत का छोटा सा हिस्सा।
कैसे आप कह सकते हैं ये एक निजी एक संस्था है? अगर ये एक पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है, एक सार्वजनिक धर्मार्थ न्यास है, तो इसके सारे क्या हो रहे हैं, कितने पैसा आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, कौन दे रहे हैं, ये एकदम सार्वजनिक होना चाहिए। आप जैसे, आप जैसे कहा है, पारदर्शिता से सबके सामने ये सूचना मिलना चाहिए।
क्या इस फंड की जरूरत थी, वो एक मुद्दा है, लेकिन ये हम जरूर मान सकते हैं जब सरकार कहती है या हमें कहा जाता है कि कोई नया इंस्ट्रूमेंट भी लाना चाहे तो लाया जा सकता है, ये कहा गया है सार्वजनिक रूप से, वो भी ठीक है। पर बात ये है कि क्या ऐसा सा फंड जिसमें कि चेयर हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं और एक्स ऑफिशियो कैपेसिटी में जैसे मैंने कहा, और जो हमारे सीनियर यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं, इसके ट्रस्टीज हैं एक्स ऑफिशियो कैपेसिटी में, पब्लिक फंड्स को लिया जा रहा है इसमें, क्या इसमें पारदर्शिता नहीं होनी चाहिए? ये एक बड़ा सवाल है। और जो याचिका आपने बात कही आ, सुप्रीम कोर्ट में थी, वो याचिका तो बहुत स्पष्ट थी, उसमें इसमें ये नहीं बात थी कि ये पब्लिक अथॉरिटी है कि नहीं RTI एक्ट के तहत, इसमें ये था कि क्या एनडीआरएफ में जो नेशनल डिजास्टर रिलीफ फंड है उसमें PM CARES के पैसे चले जाने चाहिए, तो उस याचिका को डिसमिस किया गया। कोर्ट में, उच्चतम न्यायालय में अभी पारदर्शिता की कोई चर्चा इसके ऊपर स्पष्ट रूप से नहीं हुई है। पर मैं जो बात कह रही थी कि ये बार बार कहा जा रहा है और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस कह रहे हैं ये बात कि ये PM CARES फण्ड जो है पब्लिक अथॉरिटी नहीं है, इसलिए सूचना ये अथॉरिटी नहीं देगी, फंड लोगों को नहीं देगी। ये बिल्कुल ही वायलेशन है RTI एक्ट का, क्योंकि कोई भी हमने RTI PM CARES में नहीं लगाई, हमने तो RTI पीएमओ में लगाई, जो कि RTI एक्ट के तहत पब्लिक अथॉरिटी है। उनका काम है कि जो उनके पास फाइल्स हैं वो हमें दे RTI में, और उन्हें डिनाई कर दिया गया।
जैसे पहले हमने कहा, PM CARES का ये फंड, इसका स्थापन किया गया 27 मार्च। 26 मई यानी कि दो महीना बाद कंपनीज एक्ट, कंपनीज के जो कानून है, ये इसके ऊपर आपने एक संशोधन किया, you amended it, और ये भी रेट्रोस्पेक्टिवली यानी कि पूर्व व्यापी आपने एक संशोधन किया। और आपने क्या कहा कि सारे जो कॉर्पोरेट्स है उसका जो CSR money, corporate social responsibility यानी कि कॉर्पोरेट की सामाजिक जिम्मेदारी का जो पैसा PM CARES में वो दे सकते हैं। तो ये आ, ये दो महीना में जो पैसा आए हैं PM CARES फण्ड में, ये कानूनी तरह से आया नहीं, नहीं आया, यही मेरा सवाल है।
जी देखिए, ऐसा है कि ये सार्वजनिक था कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने एक ऑफिस मेमोरेंडम निकाला, एक ऑर्डर निकाला, जिसके तहत उन्होंने कहा कि PM CARES फण्ड में सीएसआर का पैसा जा सकता है, और ये सार्वजनिक था बात। लेकिन हम ये जानना चाहते थे कि किस तरीके से इसको जस्टिफाई किया गया, और उसके लिए RTI एप्लीकेशंस लगाई गई। RTI एप्लीकेशंस में ये स्पष्ट रूप से सामने आई हैं जो सारे के सारे क्लैरिफिकेशंस, जो डिस्कशंस हुए मिनिस्ट्री के अंदर, उसमें ये निकल के आया है कि मिनिस्ट्री ये मानती है कि PM CARES fund central government ने सेटअप किया, और क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेटअप किया ये फंड, इसलिए जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स का जो कंपनीज एक्ट का जो प्रावधान है वो ये कहता है कि कोई भी फंड या कोई भी संस्था जो सेंट्रल गवर्नमेंट सेटअप करे उसमें सीएसआर का मनी जा सकता है। तो उन्होंने जस्टिफिकेशन यही लिखी कि क्योंकि PM CARES fund central government द्वारा स्थापित है, इसलिए उसके अंदर सीएसआर का पैसा जा सकता है, पीएसयूज भी दे सकते हैं, पब्लिक कंपनियां भी दे सकती हैं और प्राइवेट कंपनियां भी दे सकती हैं। तो मतलब देखिए, सीधी बात सामने आ रही है, ये तो एक तरह से दोगलापन है। जब पैसे लेने की बात है PM CARES फण्ड के अंदर, तो सरकार कह रही है कि ये फंड जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेटअप किया है, इसलिए इसमें सीएसआर के पैसे आ सकते हैं। पर जब लोग सूचना मांग रहे हैं तो सरकार कहती है कि ये जो फंड है ये पब्लिक अथॉरिटी नहीं है, इसलिए हम सूचना नहीं देंगे। तो ये दोनों चीजें जो है इसमें तो विरोधाभास है। अब अगर आपने जो अमेंडमेंट की बात करी, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात हो जाती है, क्योंकि दो महीने तक सरकार ने जो सीएसआर के फंड्स हैं वो PM CARES में डालने के लिए अनुमति दी, ये कहकर कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा बनाई गई फंड है। लेकिन दो महीने के बाद ऐसा क्या होता है कि सरकार को ये कहना पड़ता है कि हम अपना ही एक्ट जो चेंज कर लेंगे, शेड्यूल जो है एक्ट का, और उसमें ये ये अलग से कहेंगे कि PM CARES में आप पैसा डाल दीजिए क्योंकि हमने अमेंड कर दिया लॉ को। तो इससे तो यही समझ में आ रहा है क्योंकि लोगों ने सूचना के अधिकार में एप्लीकेशंस डालनी शुरू करी, सूचना मांगनी शुरू करी, तो सरकार को ये लगा कि वो ये अमेंडमेंट ले आए जिससे कि वो कह सके कि PM CARES फण्ड जो है वो पब्लिक अथॉरिटी नहीं है RTI के तहत, और सीएसआर से फंडिंग जो आएगी वो रेट्रोस्पेक्टिवली उन्होंने इफेक्ट के साथ में ये कह दिया कि ये तो इसलिए हम ले रहे हैं क्योंकि हमने अलग से PM CARES का नाम डाल दिया है schedule seven of the Companies Act के तहत। तो ये जो ये जो तमाम आ, एक तरह से गड़बड़ियां हैं ये सामने आ रही हैं सूचना के अधिकार में जो एप्लीकेशन डाली उसके रिस्पॉन्स में कि पहले सीएसआर के पैसे PM CARES में लेने के लिए सरकार कहती है कि आप डाल सकते हैं, कंपनियों को कहती है आप डाल सकते हैं क्योंकि ये फंड जो है ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा बनाया गया फंड है। लेकिन जब RTI एप्लीकेशंस आने लगती हैं, सरकार ये कहना चाहती है कि हम सूचना नहीं देना चाहते, तो सरकार दो महीने बाद रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से कानून को बदलती है और कहती है कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत बनाया गया है इसलिए नहीं, लेकिन हम अलग से ही आपको कह रहे हैं कि आप PM CARES में पैसा दे सकते हैं।
टिकटोक ऐप को लेकर पिछले कुछ महीनों से लगातार विवाद चल रहा है। हाल ही में Donald Trump ने एक आदेश जारी किया जिसकी वजह से यह ऐप अमेरिका में लगभग बैन हो जाएगी अगर इसे कोई अमेरिकी कंपनी न खरीद ले। इसके बाद टिकटॉक ने अमेरिकी सरकार पर मुकदमा दायर कर दिया। इस पूरे विवाद में अब नया मोड़ आया है क्योंकि कंपनी के सीईओ केविन मेयर ने अपना इस्तीफा दिया है। मेयर का यह कहना है कि USA की राजनीति माहौल में जिस तरह का बदलाव आया है वह उसमें इस प्लेटफॉर्म के सीईओ होने की भूमिका नहीं अदा कर सकते। आइए देखते हैं इस विषय पर क्या कहना है NewsClick के प्रमुख संपादक प्रवीर पुरकायस्था का।
So the US position has been that you have to divest, sell TikTok. So I will say this is effectively a highway robbery, if you will, of one country's assets being robbed by the other. That's really where it comes, because they are now supposed to do garage sale, sell bargain basement sale as it is called, sell it, and whoever is a buyer, whatever money they get, they take it. Otherwise, they have to shut business. So that's the threat Tik-Tok is facing. Now, it's also what you've said, the Wall Street Journal also makes clear who was Tik-Tok threatening in terms of its uh, expansion of its business. And it's interesting because Tik-Tok is, was the fastest growing social media company in the United States. And it's clear that that social media space in which it was going was something which Instagram is also a competitor. There are other competitors. There's a competitor called Snap, which is also growing. But the biggest threat to that space, and these are really very short dance videos, which are lip-synced kind of thing. Now, those, those kind of, uh, the demography of that is really people who are young. And that's also the Instagram's demography. And Facebook knew that, uh, for instance, that demography, it was not addressing through Facebook. Facebook had lost a lot of charm for the younger people. And in fact, a lot of the people now on Facebook are people of an older generation. They seem to be using Facebook more than the younger people. So the younger people have shifted to Instagram and also to Tik-Tok, as you know that in India as well. There are supposedly 100 million users of Tik-Tok in United States. So that was a threat that Facebook saw. And therefore, now we know that Mark Zuckerberg campaigned with Trump and the Trump administration to ban Tik-Tok being a national security threat. Everything that US does is national security. Everything that any other country does is essentially protecting its market, which is illegal according to the United States. That's the threat they give us routinely. USTR threats against India and a number of other countries come from that. If you protect your market, you're violating US law. And of course, whatever the US does is according to its national security needs, and no other country is supposed to have national security needs whatsoever. So it's very clear that Mark Zuckerberg lobbied the US government so that Tik-Tok ceases to be a competitor. Of course, somebody else will buy it. It's possible that Microsoft will buy it or Oracle will buy it. Those talks are going on. Oracle has emerged as a competitor. Twitter is also on the sidelines, but it doesn't have the kind of financial heft that obviously Oracle has, and of course what Microsoft has.
So given that, this is really something which is being forced for the needs of Facebook to protect its social media monopoly.
यह पूरी बातचीत आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। आज के डेली राउंड अप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।